हेलो दोस्तों, welcome to my channel electrical gyani baba. दोस्तों आज की जो वीडियो है वह हमारे volt meter और volt meter selector switch के ऊपर है। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे दोस्तों ये volt meter क्या होता है। दोस्तों ये जो volt meter होता है ना, इससे हम अपने घर या हमारे फर्म में कितना वोल्टेज आ रहा है, यानी सप्लाई कितने की आ रही है, वोल्टेज कितना आ रहा है, ये पता लगता है। जैसे हमारे घर में अगर single phase की सप्लाई है तो 220 वोल्ट आता है, और अगर three phase की सप्लाई है तो 415 से लेकर 440 तक का वोल्टेज आता है। तो दोस्तों ये जो volt meter होता है ये इंडिकेट करता है कि हमारे घर में कितनी वोल्टेज या हमारी फर्म या कंपनी में कितना वोल्टेज आ रहा है। दूसरा पॉइंट दोस्तों ये है कि हम इसे लगाएं क्यों या इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है। दोस्तों आपने देखा होगा हमारे घरों में कभी कभी बल्ब जो है पूरी तरह रोशनी नहीं देता, या पंखा है काफ़ी धीरे धीरे चलता है, या जो हमारे समरसिबल हैं या मोटर हैं या पंप हैं, वो देखा होगा उसमें सप्लाई जाती है लेकिन वो काम नहीं करते। और ऐसे ही हमारे इंडस्ट्रियल एरिया में भी होता है दोस्तों, जो हमारी three phase की मशीनें होती हैं या मोटर होती हैं, कोई भी इक्विपमेंट होता है उसमें फेस जा रहा होता है, सब कुछ सही होता है, लेकिन वो चल नहीं रही होती, मोटर में से की आवाज़ आ रही होती है। तो दोस्तों उस समय जो प्रॉब्लम आती है वो होती है वोल्टेज ड्रॉप की। हमारे वोल्टेज अगर वो 440 वोल्टेज का कोई इक्विपमेंट है या 220 वोल्टेज का इक्विपमेंट है वो, या कोई भी सामान है या कंपोनेंट है, मशीन है जो 440 की हो या 220 वोल्ट की हो, वो चल नहीं रही होती, लेकिन सप्लाई पूरी जारी होती है। आजकल के जो हमारे LED bulb हैं वो थोड़े से वोल्टेज में भी जल जाते हैं, लेकिन 220 का होता है तो पूरी तरह रोशनी नहीं दे पाते जब तक कि उसमें 220 वोल्ट पूरा ना मिले। तो अभी हम पता कैसे करें कि हमारा क्या प्रॉब्लम है। तो दोस्तों वहाँ पे सबसे पहले जो हमारे काम आता है ना, वो होता है ये वोल्टेज मीटर। ये हमें झट से बता देता है कि हमारा वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है। इस तो मैंने आपको ये बता दिया कि voltmeter होता क्या है और इसका यूज क्या होता है। चलिए अब मैं आपको इसका कनेक्शन बताता हूँ। तो दोस्तों मैं सबसे पहले आपको, अगर आपका घर में single phase की सप्लाई है तो single phase में इसकी कैसे connection करते हैं पहले वो बताता हूँ। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों देखिए, घर में तो हमारा दो ही सप्लाई आती है, एक फेस की आती है और एक न्यूट्रल की आती है। तो volt meter में दोस्तों क्या करना है आपको, जब इसके पीछे देखेंगे ये एनालॉग मीटर जो दोस्तों, और एनालॉग मीटर में दो ही पॉइंट होते हैं। बाकी मैं अगर आप कमेंट वमेंट बताएं कि आपको डिजिटल मीटर की भी कनेक्शन सीखने हैं volt meter के, तो दोस्तों मैं अगली वीडियो में आपको डिजिटल मीटर का भी बता दूंगा। तो चलिए पहले मैं आपको ये single phase का एनालॉग मीटर का बता देता हूँ कैसे होता है। तो दोस्तों देखिए, ये जो volt meter है इसके पीछे दो पॉइंट हैं। तो सब दोस्तों सबसे पहले हम इसके एक पॉइंट में फेस वाला तार जोड़ देंगे और जो दूसरा पॉइंट है दोस्तों उसमें न्यूट्रल का। चलिए दोस्तों मैंने जोड़ दिया है इसमें। अब इसको देखते हैं सप्लाई ऑन करके। देखिए दोस्तों सप्लाई ऑन होते ही पता लग गया कि हमारे जो घर है इसमें 220 वोल्ट आ रहे हैं। देखिए दोस्तों ये 100, ये 200 और ये 220 वोल्ट। तो दोस्तों ये इस तरह हम अपने घर में single phase का connection कर सकते हैं volt meter का। और कभी भी दोस्तों अगर ये ड्रॉप होगा तो आपको पता लग जाएगा कि आपका जो अगर ये 100 नीचे आ जाएगा 220 से या 100 पे, तो आपको पता लग जाएगा कि आपका वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है। चलो दोस्तों अब मैं आपको three phase की सप्लाई में voltmeter connection कैसे करते हैं वो बताता हूँ आपको। दोस्तों अब हमें जो अगर इसमें three phase की सप्लाई का वोल्टेज जानना है तो दोस्तों इसमें connection करने के लिए volt meter में हमें जो है ये VSS यानी volt meter selector switch की जरूरत पड़ती है। अब आप सोच रहे होंगे कि इसकी जरूरत क्यों पड़ती है, तो दोस्तों मैं इसलिए बता दूं क्योंकि हमारे जो ये volt meter analogue volt meter इसमें दो ही जा सकते हैं, या तो न्यूट्रल या फेज। लेकिन जब हमें three phase की सप्लाई में पता करना हो दोस्तों कि हमारा वोल्ट कितना वोल्टेज आ रहा है, तो दोस्तों वहाँ हमें यूज़ करना पड़ता है ये VSS यानी volt meter selector switch. अब इसमें दोस्तों connection करते हैं, कैसे करते हैं चलो मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों इसमें आप देख रहे होंगे इसमें ये आर फेस के लिए दिया हुआ है, वाई फेस के लिए पॉइंट दिया हुआ है, और इधर देख रहे होंगे यानी ये बी फेस का पॉइंट दिया हुआ है। तो दोस्तों मेरे घर में तो सिर्फ single phase की सप्लाई है। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे आर और वाई में देता हूँ, आर में फेस देता हूँ और वाई में न्यूट्रल। दोस्तों यहाँ देखिए मैंने जो हमारे घर में जो आर फेस आ रहा है यानी जो आर फेस है उसको आर में दे दिया, और जो न्यूट्रल है दोस्तों वो मैंने वाई फेस में कनेक्ट कर रहा हूँ। देखिए दोस्तों इसमें आर फेस में मैंने फेस दे दिया और वाई में न्यूट्रल दे दिया। अगर दोस्तों यही अगर मैं three phase होता है यानी आर वाई बी, तो इसमें हम आर फेस डालते, इसमें वाई फेस डालते और इधर ब्लू फेस डालते, यानी तीनों फेस का connection हो जाता। अब ये दोस्तों ये हमारा इनपुट हो गया, यानी आर वाई और बी ये हमारे इनपुट पॉइंट है। अब जो हमें मीटर में जो कनेक्ट करना है आउटपुट, तो दोस्तों इसमें आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे लिखा है, इसमें लिखा हुआ है दोस्तों ये आउटपुट जो इस volt selector switch में से निकल के तार volt meter में जाएंगे, तो आप देख रहे होंगे V1। तो सर दोस्तों इसमें V1 में हम पहले फेस डालते हैं, यानी रेड वायर डाल लेते हैं या कोई भी वायर डाल लीजिए। और दूसरी तरफ दोस्तों देख रहे होंगे V2। अब इस V2 में भी दोस्तों हम connection कर लेते हैं।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ हमने क्या करा, हमारे पे three phase नहीं था तो हमने आर में फेस डाल दिया, वाई में न्यूट्रल डाल दिया और बी पॉइंट खाली छोड़ दिया। और इसका जो selector switch का आउटपुट है यानी V1 और V2, इसमें से हमने दो तार निकाल लिए हैं जो हमारे volt meter में लगेंगे। तो दोस्तों चलिए अब volt meter में भी कनेक्ट कर देते हैं वायर। ये देखिए दोस्तों, V1 वाला हमने इधर कनेक्ट कर दिया और जो V2 था उसको हमने यहाँ कनेक्ट कर दिया। अब चलिए दोस्तों इसमें सप्लाई ऑन करके देखते हैं selector switch में। देखिए तो सप्लाई ऑन कर दिया मैंने। अब हमने दोस्तों जो connection करा था वो आर और वाई में करा था, तो जो इसका एरो है जब हम इसको आर वाई पे करेंगे दोस्तों तो देखिए ये बता रहा है जो आर और वाई के बीच जो फेस का वोल्टेज जो आ रहा है दोस्तों वो 220 आ रहा है। लेकिन अगर यही मैं वाई बी पे करूंगा नहीं बताएगा, बी आर पे करूंगा नहीं बताएगा। क्यों? क्योंकि दोस्तों मैंने बी में कोई connection करा ही नहीं है। अगर यही मैंने connection बी वाई में करा होता या बी आर में करा होता दोस्तों यहाँ बताता, लेकिन जो मैंने न्यूट्रल और फेस दिया था वो आर वाई में दिया था दोस्तों। देखिए सिर्फ आर वाई में ही 220 वोल्टेज बता रहा है। अगर यहीं पे मैंने अगर three phase की भी सप्लाई दी होती यानी ये बी फेस भी दे दिया होता तो वो फेस to फेस बताता। जैसे इसमें लिखा है आर वाई वाई बी और दोस्तों ये बी आर लिखा हुआ है। तो दोस्तों जब हम पे three phase सप्लाई हो तो आप तीनों फेस को यानी इसमें आप देखिए आर वाई और बी में कनेक्ट कर दें और उसके बाद जो दो आउटपुट हैं Y1 से और Y2 से लेके ये एनालॉग जो मीटर है हमारा single phase का इसमें डाल दें। तो दोस्तों ये बता देगा कि आपके फेस to फेस कितनी सप्लाई आ रही है। तो देखिए दोस्तों अगर मैंने आर वाई पे करा तो ये बता रहा है, लेकिन बाकी जगह अगर मेरे पे बी फेस होता तो ये वाई बी में भी बताता और बी आर में बताता, और ये 220 के जगह 440 बताता, 415 बताया, 420 बताता। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो और आप volt meter के बारे में समझ पाए हो और three phase का connection, तो दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।